हाय एवरीवन, आज की वीडियो है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल, क्योंकि इस वीडियो में मैंने शेयर किए हैं आपके लिए ऐसे काफ़ी सारे टिप्स एंड ट्रिक्स और कुछ ऐसे घरेलू जुगाड़ जिससे आपकी डेली लाइफ हो जाएगी काफ़ी हद तक आसान। तो चलिए बिना देरी के वीडियो देखना शुरू करते हैं। हमेशा की तरह वीडियो पसंद आए तो ज़रूर से लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो बात करते हैं पहली टिप की। जब कभी भी हम इस तरीके के नए बर्तन घर में लेकर आते हों, चाहे वो कोई कटोरी हो या फिर हो इस तरीके की थाली या प्लेट, आपने देखा होगा कि इनके ऊपर इस तरीके के ये चिपचिपे से स्टिकर लगे होते हैं जिनको निकालना ना बहुत मुश्किल लगता है। कई बार इस तरीके से निकालने का ट्राई भी करते हैं तो ये पूरा निकलता नहीं है और इस तरीके से फट जाता है और इसे निकालना बहुत मुसीबत वाला काम लगता है, क्योंकि इसके ऊपर जो गोंद होता है वो ऐसा होता है कि इसको निकाल ही नहीं सकते। तो मैं आपको आज एक ट्रिक बताने वाली हूँ जिससे बिना इस तरीके के आधा अधूरा स्टिकर फाड़े आप आराम से स्टिकर को निकाल सकते हैं। तो आप क्या कीजिए, गैस को कर लीजिए ऑन और इसकी फ्लेम को कर दीजिए मीडियम और इसके ऊपर उस बर्तन को रख दीजिए जिसके ऊपर स्टिकर है। तो मैंने यहाँ पर ये नई थाली ली है, इसको मैं फ्लेम को थोड़ा बढ़ा लेती हूँ और इसको मैं रख देती हूँ गैस के ऊपर। जहाँ पर स्टिकर लगा है उस पार्ट को गैस के ऊपर रख देना है। बहुत ज़्यादा देर तक नहीं, सिर्फ कुछ ही सेकंड, चार से पाँच सेकंड में आप देखेंगे कि स्टिकर और स्टिकर का गोंद काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है और आपको लगे कि हल्का सा इसमें से धुआं सा आने लगा है, उस वक्त आपकी गैस की फ्लेम को बंद कर देना है और किसी भी चाकू की मदद से आप इसको थोड़ा सा कोने से ऐसे निकालेंगे, इतना सा। अब इसको ना पकड़ के आराम से निकाल दीजिए। ये देखिए पूरा स्टिकर एक बार में ही निकल जाएगा और बिल्कुल साबुत स्टिकर निकलेगा, कहीं से भी बीच में से फटेगा नहीं और बहुत आसानी से निकल जाएगा। और मैं आपको ये भी दिखाऊंगी कि बर्तन कहीं से भी ख़राब नहीं होगा। ऐसा नहीं है कि आप गैस के ऊपर बर्तन रख रहे हैं तो बर्तन काला पड़ जाएगा, बर्तन जल जाएगा, तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं होगा। सिर्फ उस स्टिकर वाले पार्ट पे हमने रखा है, वो भी कुछ सेकंड के लिए। तो मैं आपको ना एक थाली और दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये दूसरी थाली है, इसका स्टिकर भी इसी तरीके से हम निकालेंगे। तो ऐसा नहीं है कि एक स्टिकर निकल गया दूसरा नहीं निकल पाएगा, तो इसलिए मैं आपको ये दूसरा स्टिकर भी निकाल कर दिखाऊंगी। अब गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है और ये देखिए दूसरा स्टिकर भी बिल्कुल उसी तरीके से पूरा का पूरा ऐसे ही निकल चुका है, कहीं से भी आधा फटा नहीं है। अब थोड़ा बहुत इसका जो गोंद है ना, ये तो ईजिली साबुन से भी निकल जाएगा। तो I hope कि आपको ये ट्रिक पसंद आई होगी। तो अगली ट्रिक की बात करें तो इस तरीके की रबड़ बैंड तो अक्सर हमारे घर में आती रहती है, लेकिन हम इन्हें ना यूज़ नहीं करते। कई बार तो यूज़ कर लेते हैं, कई बार इधर उधर फेंक देते हैं, लेकिन इनका यूज़ आप कैसे कर सकते हैं। इस तरीके का कोई भी आपके पास ख़राब या ऐसी सिंगल कंटेनर हो जिसका ढक्कन कहीं खो गया हो, या कोई टिफ़िन हो, या कोई ऐसा बर्तन जिसका लिड ना हो, ढक्कन ना हो और ऐसे ही सिंगल हो जिसको आप फेंकने की सोच रहे हैं, तो आप उसका इस तरीके से इन रबड़ बैंड की मदद से बहुत अच्छा इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप ध्यान से देखिएगा ये कितना अच्छा ऑर्गेनाइज़र बन जाता है। शायद आपने इसका यूज़ ना किया हो, लेकिन इस ट्रिक को देखने के बाद ना आप हंड्रेड परसेंट इसका यूज़ करेंगे। तो ये जो रबड़ बैंड है जिसको आप बेकार समझकर फेंक देते थे, तो आज के बाद ना इसको फेंकने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं इसे इस तरीके से यहाँ पर लगा देती हूँ। जैसे मेरे पास ना ये कुछ रबड़ बैंड थे, तो मैंने इनको फेंका नहीं था, संभाल के रखा था। अब मेरे पास थोड़े ज़्यादा हो गए थे रबड़ बैंड, तो मैंने सोचा आपको ये ट्रिक दिखाती हूँ। अब जैसे कि छोटे बड़े हर तरीके के जो रबड़ बैंड थे उन्हें मैंने इस पर लगा दिया है। अब ये देखिए इस तरीके से इसको मैंने तैयार कर लिया है। अब इसका यूज़ कैसे करना है वो देख लीजिए। आपके पास जितनी भी नेल पेंट हो, किसी भी कलर की, जो भी आपकी पसंद की नेल पेंट हो, आप उन सबको एक ही जगह पे इस तरीके से ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हैं। चाहे लाइनर हो या फिर हो आपकी लिपस्टिक, आपकी जो भी पसंदीदा चीज़ हो वो आप इस तरीके से रख सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि यही सामान, आप कोई और सामान भी इसमें रख सकते हैं। तो I hope कि आपको ये ट्रिक भी पसंद आई होगी। इसे आप कहीं भी रख दीजिए, अपने ड्रेसिंग टेबल के पास या फिर अलमीरा में या फिर कहीं भी टेबल पर। ये दिखने में भी बहुत सुंदर लगता है और हर चीज़ अच्छे से ऑर्गेनाइज भी रहती है और ये कहीं गिरेगा भी नहीं। यहाँ इसमें से कोई भी चीज़ निकलने वाली नहीं है। मैंने आपको टेढ़ा करके भी दिखाया है, ये बिल्कुल नहीं गिरेगा। तो I hope कि आपको ये ट्रिक भी पसंद आई होगी। अगली ट्रिक की बात करें तो वो भी रबड़ बैंड से रिलेटेड है। मैं आपको दिखाती हूँ। जैसे कई बार क्या होता है कि हम कई बार कांच के कप या ग्लास वगैरह लेकर आते हैं, लेकिन होता ये है कि कई बार ये चीज़ें नाजुक होती हैं तो टूट जाती हैं। और मेरे पास ये सिंगल ग्लास बचा था। अगर आपके पास भी ऐसा कोई ग्लास या कप हो जो सिर्फ सिंगल बचा हो और इसके बाकी पीसीस ना हो आपके पास, तो आप क्या कर सकते हैं, इसका इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। या फिर आपके पास और कोई बर्तन हो जो अब आप यूज़ ना करते हो तो आप इस तरीके से इसका यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर भी इस तरीके से रबड़ बैंड को लगा दिया है। अब हमारे घर में जो टूथपेस्ट होते हैं या टूथब्रश होते हैं अलग-अलग तरीके की, आप वो सब इसमें अरेंज कर सकते हैं। अगर ज़्यादा मेंबर है फैमिली में, ज़्यादा टूथब्रश है, तो आप थोड़ा रबड़ बैंड बढ़ा दीजिए और थोड़ी एक्स्ट्रा लगा दीजिए और इसे आप बाथरूम में रख दीजिए। दिखने में भी सुंदर लगता है क्योंकि कांच का ग्लास है तो दिखने में भी बहुत खूबसूरत लगता है। या फिर कहीं भी इसको रख दीजिए जहाँ पर आपको इसे रखना हो। तो I hope कि आपको ये ट्रिक भी पसंद आई होगी और इसका इस्तेमाल करके आप अपने ख़राब या बेकार पड़े बर्तन को भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसे मैं यूज़ करने वाली हूँ क्योंकि दिखने में भी बहुत खूबसूरत लगने वाला है और मेरे पास ये सिंगल पीस था इस कांच के ग्लास का। तो I hope कि आपको ये पसंद आया हो। अगली ट्रिक की बात करें तो जब कभी भी हम साबुन इस तरीके से रख देते हैं ना, तो अक्सर आपने देखा होगा ये गलना शुरू कर देता है। तो इसे ऐसे बचाने के लिए ताकि जल्दी ये गले ना, क्योंकि साबुन कोई भी साबुन हो, चाहे कपड़े धोने का चाहे नहाने का, बहुत जल्दी गलता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर भी हम रबड़ बैंड का यूज़ करेंगे और इस तरीके से इसे लगा देंगे। तो ये वो रबड़ बैंड है जिनको आप अक्सर फेंक दिया करते हैं, तो मैंने इसलिए आपके साथ ये ट्रिक शेयर की है ताकि आप इनको इस तरीके से ना फेंकें और इनका यूटिलाइज़ करें। तो आपने देखा किस तरीके से अगर साबुन गलता है तो आप इन रबड़ बैंड का यूज़ करके उसे गलने से बचा सकते हैं। जो साबुन आपका चार दिन चलता है वो आपका हफ्ता भर तो चलेगा ही, क्योंकि पानी सारा इसमें से निकल जाएगा और ईज़िली आपका साबुन कई दिनों तक चल जाएगा। तो I hope कि आपको ये छोटी सी और सिंपल सी ट्रिक पसंद आई होगी। तो अगर आपके पास भी इस तरीके की रबड़ बैंड हो और आपके साथ भी प्रॉब्लम हो कि साबुन गल जाता है, तो आप इस ट्रिक का ज़रूर फॉलो करें।
आप इस तरीके की ट्रिक का यूज़ करके कपड़े धोने का साबुन हो या बर्तन धोने का साबुन हो या फिर हाथ धोने का ऐसा साबुन हो, आप उसका यूज़ कर सकते हैं। तो I hope कि आपको ये सारी ट्रिक पसंद आई होगी। तो ये कुछ ऐसे ट्रिक्स थी जिनका यूज़ करके आप अपनी डेली लाइफ को काफ़ी हद तक आसान कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर से लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और इसी तरीके की डेली नई नई टिप्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Bye bye.